Hello everyone, welcome to my channel Ritz Cooking. Friends, आज मैं आपको Kurkuri Bhindi बनाना बता रही हूँ, जो खाने में तो बहुत टेस्टी होती है और बनने में भी बहुत आसान है। तो चलिए देखते हैं इसको कैसे बनाते हैं। यहाँ पर हमने भिंडी ले लिया है। भिंडी को हमने अच्छे से धोकर इसको सुखा दिया है और इसको अच्छे से पोंछ लिया है। भिंडी बिल्कुल भी गीली नहीं होनी चाहिए। अब आप इसको ऊपर से और नीचे से ऐसे निकाल के और फिर बीच में से एक कट लगा देंगे। और अगर भिंडी ज़्यादा बड़ी है तो इसके हम बीच में से एक और कट कर देंगे इस तरीके से। अगर छोटी भिंडी है तो आप दो ही पार्ट में काटिए और बड़ी भिंडी है तो आप तीन से चार पार्ट में काट लीजिए। इसी तरह से हम सारी भिंडी को कट कर लेंगे। ये देखिए, भिंडी हमारी अच्छे से कट हो चुकी है। यहाँ पर हमने 300 ग्राम भिंडी को कट कर लिया है। अब हम इसका मसाला बनाते हैं। तो हम लेंगे चार चम्मच हम लेंगे बेसन, तीन चम्मच हम लेंगे चावल का आटा। अगर आपके पास चावल का आटा नहीं है तो आप बारीक वाली सूजी भी ले सकते हैं। और सूजी मोटी है तो उसको मिक्सर में अच्छे से पीस लीजिए और फिर डाल दीजिए। अब इसमें हम डालेंगे एक चम्मच अमचूर पाउडर, वन फोर्थ स्पून हम डाल रहे हैं अजवाइन। इसको हम हाथ में ऐसे करके अच्छे से डाल देंगे। डेढ़ चम्मच हम डालेंगे नमक। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर, आधा चम्मच हम डालेंगे गरम मसाला। इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब इसमें हम डालेंगे एक चम्मच कुकिंग ऑयल। आप कोई सा भी कुकिंग ऑयल डाल सकते हैं। और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। और अब इसका बैटर बनाएंगे तो थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए इसका बैटर बना देंगे। बैटर को हमको ना ज़्यादा पतला करना है और ना ही ज़्यादा थिक रखना है। थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि इसमें कोई लम्स भी ना रहे। ये देखिए, इसकी कंसिस्टेंसी ऐसी रहनी चाहिए। बस इतना ही हमको इतना ही बैटर बनाना है। अगर आप इसको बहुत ज़्यादा देर से खाना चाहते हैं तो आप इसमें एक चम्मच कॉर्नफ्लोर डाल दीजिए, तो भिंडी काफ़ी देर तक आपकी क्रिस्प रहेगी। और आप तुरंत खाना चाहते तो आप ना भी डालिए, मैं यहाँ पर नहीं डाल रही हूँ। अब यहाँ पर हम इसके अंदर भिंडी डाल देंगे और इसको इसके अंदर अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि जो सारा मसाला है वो भिंडी के अंदर अच्छे से कोट हो जाए।
ये देखिए, सारा मसाला अच्छे से भिंडी के अंदर मिक्स हो गया है, आप देख सकते हैं। अब हम एक साइड में तेल गरम करने रख देंगे। यहाँ पर हमने तेल गरम करने रख दिया है। पहले तेल को हम बहुत अच्छे से गरम कर लेंगे और एक बार तेल गरम हो जाए फिर इसको हम मीडियम फ्लेम पर कर देंगे और इसमें भिंडी डालेंगे। इसको हमको लो टू मीडियम फ्लेम पर फ्राई करना है भिंडी को, ताकि जो भिंडी अच्छे से क्रिस्प हो जाए। एक एक करके हम इसको भिंडी को ऐसे डाल देंगे। देखिए भिंडी हमने डाल दी है। अब हम एक दो मिनट होने देंगे और फिर इसको हिला देंगे इस तरीके से। ये देखिए, अगर आपके घर गेस्ट आने वाले हैं तो आप क्या कीजिए, एक बार भिंडी को इतना फ्राई करके पूरा निकाल लीजिए। फिर जब आपके गेस्ट आ जाए, आपको सर्व करनी हो तो आप तेल को अच्छे से गर्म कर लीजिए और उस हाफ हाफ फ्राई जो हमने भिंडी को किया है उसको गर्म तेल में डाल दीजिए, तो भिंडी अच्छे से फ्राई हो जाएगी और एकदम क्रिस्प हो जाएगी। ये देखिए भिंडी हमारी हो चुकी है, इसको हम निकाल लेंगे प्लेट के अंदर। ये देखिए, अब इसी तरह से हम सारी भिंडी को फ्राई कर लेंगे। अगर आपको लगता है कि भिंडी डालते टाइम आपको थोड़ा सा ऐसे चिपचिपापन लगता है तो आप हाथ में हल्का सा तेल लगा लीजिए, फिर एक एक करके भिंडी डालिए तो भिंडी आपके हाथ में चिपकेगी नहीं। अब हम सारी भिंडी को निकाल लेंगे। ये भिंडी हमारी अच्छे से फ्राई हो चुकी है। ये भिंडी खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है, आप ज़रूर इसको ट्राई कीजिएगा। ये देखिए हमारी भिंडी फ्राई हो चुकी है। अब इसको हम गर्मा गर्म सर्व करते हैं। ये हमारी Kurkuri Bhindi बनकर तैयार हो गई है। अब आप इसको खुद भी खाइए और सबको खिलाइए।
अगर आपको इसी तरह नई नई रेसिपी सीखनी है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए। Thank you.